दोस्तों, एक ऐसी STRATEGY से रिलेटेड बातें करेंगे, ओके, जिसमें आप पैसा, अगर आप नए भी हैं, ओके, उसके अकॉर्डिंग अगर चलते हैं तो थोड़े से मतलब अच्छा खासा पैसा आप उस STRATEGY को फॉलो करके लगा सकते हैं। ओके, उसी से रिलेटेड बातें करेंगे। बट बिफोर that हम आगे बढ़े, हमेशा की तरह आपका पहले तो इसमें स्वागत करना चाहूँगा बॉस ऑफ इंडिया शेयर बाजार में, जो हम सभी का चैनल है और हम सभी को आगे बढ़ना है, हम सभी को ग्रो करना है, इसलिए ये चैनल बनाया गया है। और आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें फैमिली फ्रेंड्स के साथ, और जितनी भी वीडियो मैं आप बनाता हूँ उसे रेगुलर बेसिस पे देखिए तो कुछ ना कुछ नॉलेज आपको भी मिलेगी। अगर कुछ मैं गलतियाँ करता हूँ तो आप मुझे बताइए, तो शायद मुझे भी आपसे नॉलेज मिलेगी। एज वेल एज नीचे डिस्क्रिप्शन में दो लिंक दे रखे हैं, एक श्री राम जी का मंदिर बन रहा है अयोध्या में, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको इनकी वेबसाइट पर ले जाएगा और आप अपनी इच्छा अनुसार एक महत्वपूर्ण काम में मदद कर सकते हैं। एज वेल एज एक और लिंक दे रखा है यहाँ पर एंजल ब्रोकिंग के साथ आपका अगर ट्रेडिंग और डीमैट अकाउंट नहीं है तो यहाँ पर ओपन कराइए, फ्री में आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। इस लिंक पर क्लिक करेंगे अकाउंट ओपन हो जाएगा, फिर उसके बाद ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग जो कहते हैं उसे आप कर सकते हैं। <clears throat> तो जैसे कि आपको पता ही है, यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी आज बुरी तरीके से गिरा है और और पिछले काफ़ी दिनों से गिरता हुआ नजर आ रहा है। ओके, एज वेल एज बात की जाए यहाँ पर अगर दो शेयरों को छोड़ के छोड़ के I T C और INFOSYS, इन दोनों को छोड़ के बाकी सारे शेयर यहाँ पर धराशायी होते हुए नजर आए हैं। ओके, अच्छी खासी गिरावट पाँच परसेंट, चार परसेंट, तीन परसेंट, दो परसेंट, एक परसेंट, पॉइंट कुछ समथिंग परसेंट, तो इस तरीके की गिरावट हर एक शेयर में होती हुई नजर आई है। बट मैं कुछ कुछ पिछले कुछ टाइम से आपको पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड बताते जा रहा हूँ और बता रहा हूँ कि ये शेयरों में इन्वेस्ट करिए, आपको अच्छा खासा प्रॉफिट होगा। मैंने I T के आपको निफ्टी फिफ्टी के जितने भी शेयर थे बताया है, अच्छे खासे गेन आपको अभी तक मिल भी चुके हैं और एज एज वेल एज बताना चाहता हूँ वो आगे भी गेन देंगे। तो आइए अपनी STRATEGY से रिलेटेड बातें करते हैं। तो देखिए जो STRATEGY है ना, बड़ी SIMPLE STRATEGY है। ओके, यहाँ पर ये TRADING VIEW एक एप्लीकेशन है, इसे आप अपने डाउनलोड कर लीजिए। ओके, फ्री में आपका सब कुछ होगा यहाँ पर। एज वेल एज कुछ इंडिकेटर है, आप चाहेंगे तो उसके रिलेटेड मैं वीडियो बना दूंगा। तो ये देखिए R S I का इंडिकेटर है। ओके, R S I का इंडिकेटर है, इसमें मैंने काफ़ी टाइम से मैं इसे देखता आ रहा हूँ। ओके, इसी से रिलेटेड मैं आपको बताना भी चाहता था काफ़ी टाइम से कि इसे अगर हम फॉलो कर रहे हैं ना तो अच्छे खासे पैसे बन रहे हैं हमारे, अच्छे खासे पैसे बन रहे हैं और एक एंट्री लेवल भी मिल रहा है, एग्जिट लेवल भी हमें मिल रहा है। वो प्रॉपर तो देखिए नहीं मिलता, बट हमें कुछ ना कुछ देखिए कुछ ना कुछ तो शेयर मार्केट में पूरा नहीं कमाया जा सकता, बट कुछ ना कुछ हम कमा सकते हैं और इसी STRATEGY को फॉलो करके अच्छे खासे पैसे हम बना सकते हैं। तो सबसे पहला रूल सबसे पहला रूल यही है कि हमें हमेशा फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग, सबसे अच्छे बिजनेस वाले, ओके, स्ट्रॉन्ग शेयरों को, निफ्टी फिफ्टी के शेयरों को as well as Nifty next fifty के शेयर्स को, अच्छे शेयरों को हमें चुनना है ताकि हम अगर कभी गलत भी जाते हैं तो हमारा अगर कभी लॉस भी जाता है तो वो रिकवर होके हमें अच्छे खासे रिटर्न दे दे, पहली बात। और दूसरी बात, इस STRATEGY को फॉलो करते हैं तो देखिए यहाँ पर जो ये चार्ट पैटर्न है ये INFOSYS का है। हम दो चार शेयरों को इसी तरीके से देखेंगे तो यहाँ पर आप देखते हैं INFOSYS, तो INFOSYS देखिए अपने यहाँ पर R S I जब भी सेवेंटी या एटी के बीच में पहुँचता है ना, यहाँ पर से जाता है, पहुँचता है और इसके बाद यहाँ पर नीचे गिरता चला जाता है और नीचे गिरने के बाद फिर दोबारा उठता है और उसी तरीके से भागता है, रिटर्न्स देता है और फिर उसके बाद आ, फिर नीचे जाता हुआ हमें नजर आता है। यहाँ पर देखिए एक बार हुआ तो ये इसका क्या टाइम था तो बताना चाहता हूँ, रिजल्ट का टाइम था। रिजल्ट के टाइम पर टॉप पर पहुँचा, फिर उसके बाद गिरावट हुई। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर भी अगर हम यहाँ पर देखें तो अक्टूबर में भी यहाँ पर देखिए रिजल्ट का टाइम था। ओके, अपना उस लेवल पर पहुंचा, ऊपर गया, फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर गिरावट हुई, ओके नीचे, फिर उसके बाद फिर ऊपर। तो इसी ये एक लेवल है कि हम यहाँ तक पहुँच के जैसे ही पहुँचे हम एग्जिट कर सकते हैं और जितने भी परसेंट के ten percent, fifteen percent, twenty percent के जो रिटर्न्स हमें मिलते हैं वो लेके ओके फिर वेट करते हैं थोड़ा सा और वेट करके हम यहाँ पर अच्छे खासे रिटर्न बना सकते हैं। ओके, इसे स्विंग ट्रेडिंग भी कहते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं ये भी एक रिजल्ट का टाइम था, यहाँ पर भी इसने हाई बनाया, फिर उसके बाद नीचे आ गया और फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर। तो यहाँ इस केस में करना क्या है, इस केस में हमें ये करना है, देखिए आ, कभी ऐसा भी हो सकता है कि शेयर यहाँ पर पहुँचे और हम एग्जिट कर ले फिर उसके बाद और ऊपर पहुँचे, तो हमें देखिए पूरा अच्छी तरह कंप्लीटली एग्जिट नहीं करना। पहली बात अच्छे शेयर है क्योंकि ये ओके इन्वेस्टिंग शेयर है, और दूसरी बात हमें आ, जो भी एग्जिट करे तो हमें BUY ON DIPS करते रहना है। BUY ON DIPS में एवरेज हो जाएगा, एवरेज हो जाएगा तो हमें ये रहेगा अगर कभी भी कहीं से भी रिटर्न भी होता है ना तो हमें अच्छा खासा गेन मिल सके। ओके, एज वेल एज हम दूसरे शेयर की भी बात कर लेते हैं। यहाँ पर देख लीजिए दूसरे दूसरा शेयर मैं आपके लिए ले लेता हूँ, तो ये है HCL टेक्नोलॉजी। तो यहाँ पर देख लेते हैं HCL टेक्नोलॉजी। तो HCL टेक्नोलॉजी हम यहाँ पर देख रहे हैं, तो देखिए यहाँ पर ऊपर गया, ओके, ऊपर जाने के बाद फिर यहाँ पर नीचे आया, यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है, देख रहा है, और फिर उसके बाद यहाँ पर फिर ऊपर जाने की तैयारी है और जैसे ही ऊपर जाएगा इसके जब रिजल्ट्स का टाइम होगा फिर उसके बाद ये नीचे आता हुआ अपनी नजर आएगा। यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर गया, फिर इसके बाद देखें यहाँ पर ऊपर गया, यहाँ पर ऊपर गया। तो यहाँ पर BUY ON DIPS करना है हमें, हमेशा याद रखना। जैसे कि मैंने कहा कहा है कि यहाँ से कभी ये भी हो सकता है कि ज़्यादा नीचे ना आए, ओके, और ऊपर थोड़ा बहुत नीचे आके फिर ऊपर निकल जाए, तो हमें BUY ON DIPS करते रहना है। ओके, तो सिंपल सी STRATEGY है, यहाँ पर ऊपर जाइए, ये ऊपर गया, फिर यहाँ पर नीचे जा रहा है, ओके, हमें BUY ON DIPS करके खरीदना है, थोड़ा थोड़ा पैसा लगाना है और अच्छे खासे रिटर्न्स हमें मिलने हैं। और अगर बात करें दूसरे किसी शेयर से रिलेटेड अगर आप देखते हैं तो आप जैसे कि यहाँ पर डिविस लैबोरेटरीज देख लेते हैं, ये आपके सामने है। ओके, यहाँ पर देखिए ये अपना ऊपर की तरफ गया, उसके बाद यहाँ पर नीचे आया। ओके, R S I जैसे ही इसने नीचे आया अट्ठाईस तीस के नीचे, मैंने आपको वीडियो ही बनाई थी और बताया भी था। और फिर देखिए ऊपर गया, फिर उसके बाद नीचे आया, फिर ऊपर जा रहा है, अब नीचे आ रहा है, बट अभी ये अच्छी तरीके से PHARMA STOCK जिसे कहते हैं अच्छा रिटर्न रिजल्ट पेश नहीं कर रहे हैं, मतलब result in the sense market में भाग नहीं रहे, इसलिए यहाँ पर ये शेयर अभी हमें दबाव में दिख रहा है, तो इसलिए आपको बताना चाहता हूँ। बट हम ये शेयर एक ऐसा शेयर है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर है, निफ्टी फिफ्टी का पार्ट है, तो अगर कल की डेट में हम ये नीचे चला भी जाता है, सॉरी नीचे ही रहता है और लॉन्ग टाइम तक अगर ऊपर नहीं जाता, तो एक दिन ऐसा आएगा कि ये आपको अच्छे खासे गेन भी देगा और आपका जो लॉस हो रहा होगा उसे भी कवर करता हुआ दिखाई देगा। इसलिए अच्छे शेयर की हमने बात करी है, मैंने कोई एरे गहरे नत्थू खैरे शेयर की बात नहीं करी है। यहाँ पर आप देख सकते हो ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, तो ये सार, सारा का सारा ना हर एक शेयर में हो रहा है। अगर हम बात करें TCS की, तो यहाँ पर TCS देख लीजिए, सेम स्टोरी, मतलब यहाँ पर देखिए, सॉरी यहाँ पर देख लीजिए, ये ऊपर गया, ऊपर जाके फिर यहाँ पर नीचे आया, कंसोलिडेट किया, फिर उसके बाद रिजल्ट्स का टाइम आया, फिर ऊपर गया, फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर नीचे तक आया, फिर ऊपर गया। तो ये हर एक हो रहा है। और इसमें ये क्यों हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर देखिए ये जब ऊपर टच करता है ना, लोग अपना पैसा विड्रॉ करना शुरू करते हैं और कोई दूसरा सेक्टर ढूंढते हैं, और दूसरा सेक्टर ढूंढते हैं तो जो पैसा निकालेंगे प्रॉफिट बुकिंग होगी, तो लोग क्या करते हैं, प्रॉफिट बुकिंग के होती है, तो यहाँ पर ये शेयर नीचे चला जाता है। ओके, और फिर एक जब दोबारा ये नीचे चला जाता है तो लोग दोबारा जब इसका टाइम आता है रिजल्ट्स का या कुछ भी कोई इवेंट्स आना होता है तो यहाँ पर खरीद लेते हो, फिर उसके बाद यहाँ पर दोबारा ये रैली पकड़ना शुरू कर जाता कर देता है। ओके, एज वेल एज अगर और दूसरे शेयर की भी अगर हम बात करते हैं, कोई भी शेयर आप उठा के देख लीजिए, मोस्टली शेयरों में ऐसा ही होता हुआ हमें नजर आ रहा है। अगर हम देखते हैं यहाँ पर TECH Mahindra, okay TECH Mahindra की बात करें तो यहाँ पर देख लीजिए TECH MAHINDRA, TECH MAHINDRA भी देखिए यहाँ पर ऊपर गया, फिर उसके बाद नीचे आया, कंसोलिडेट किया, फिर अब देखिए ऊपर, सेम here यहाँ पर भी देखिए ऊपर गया, ओके कंसोलिडेट। तो ऐसे में हमें, इसलिए मैंने हमेशा कहा है BUY ON DIPS करना है, कभी अभी हो सकता है शेयर ज़्यादा नीचे ना आए, वहीं से ही ऊपर निकल जाए, तो इसलिए ऐसे हमें मौका भी नहीं गंवाना, तो BUY ON DIPS करना है। हमें दस शेयर है तो हम दो शेयर, चार शेयर, एक शेयर, जितना भी हम शेयर ले सकते हैं उससे थोड़ा सा कम लेके इस तरीके से हम डील कर सकते हैं इन शेयरों में। ओके, TATA ELXSI हो गया, इसी के थ्रू मैंने आपको बताया था उस, और जिस दिन बताया था उस दिन, उससे अगले दिन ही देखिए भाग गया था, यहाँ पर बताया था। ओके सॉरी एक हाँ एक तो मैंने TATA ELXSI यहाँ पर बताया था फिफ्टीन हंड्रेड के आसपास, तो यहाँ पर गया था, फिर उसके बाद यहाँ पर गया आया था और मैंने आपको बताया था पच्चीस सौ पे ले लो। ओके, उसके बाद देखिए दोबारा सत्ताईस सौ पे आया था, तो वही सेम सेम स्टोरी, यहाँ पर गया, यहाँ पर नीचे आया, फिर ऊपर, फिर अपॉर्चुनिटी मिल रही है, इस अपॉर्चुनिटी का फिर फ़ायदा उठाइए। और ऐसे ही ए, अब एक शेयर के बारे में आपको बता देता हूँ। ओके, अभी लास्ट वीडियो मैंने उसी से रिलेटेड बनाई है, तो ये है S B I cards payment. Okay, तो इस शेयर में क्या हो रहा है, देखिए ऊपर गया, नीचे आया और इसका RSI बड़ा फेवरेबल आ, आ रहा है। ओके, थोड़ा सा और नीचे मिलता है ना तो इसे उठा लीजिएगा, बहुत अच्छे रिटर्न्स आपको मिलते हुए नजर आएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं ये भी कंसोलिडेट और लॉन्ग टर्म के लिए रखिए इस, इस, इस शेयर को, तो ये शेयर काफ़ी बेहतरीन शेयर है। ओके, मैंने गलती कर दी थी इसे जब I P O आया था, मैं भी मेरे को मिल गया था और I P O में मेरे आ, मतलब लॉस हो रहा था तो मैंने उधर से निकल गया था, फिर मैंने और दूसरे शेयर में लेके अपना प्रॉफिट बुक किया, प्रॉफिट बनाया।
बट स्टिल मैं आपको बताना चाहता हूँ, अच्छे शेयरों में हमेशा बने रहना भी एक अच्छी कला ही है। और बाकी एक स्विंग ट्रेडिंग है जो आपको बताना चाहता हूँ कि जिस तरीके से पैसा रोटेट करते हैं ना लोग, वो पैसा रोटेट करके पैसा बनाते हैं, तो वो ही एक तरीका है ये। ओके, तो और इन्वेस्टिंग तो करिए ही करिए, थोड़ा बहुत इसमें भी ट्राई करिए, शायद अच्छे खासे और पैसे बन जाए। ओके, तो इन्वेस्टिंग में अगर साठ परसेंट नहीं बन सकते तो शायद इस इसमें हमारे ईयरली फोर्टी थर्टी परसेंट या फिफ्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट के रिटर्न हमें मिल जाए, तो हम ट्राई करते हैं। तो मैंने ये मैंने देखा है, तो मैं भी यही सोच रहा हूँ कि इस तरीके की स्टडी मैं भी, इसलिए मैं वेट कर रहा हूँ। मैंने I T में मैंने काफ़ी शेयर शेयर ले रखे हैं, तो I T के जैसे ही ऊपर यहाँ पर टच होंगे तो मैं एग्जिट कर दूंगा और एक बार परखूंगा कि हाँ इस तरीके से ये रिटर्न देता है या नहीं देता। तो इसी ये एक वीडियो थी, तो मुझे लगता है कि इस तरीके से रिटर्न बना सकते हैं, क्योंकि जिस तरीके से हम पिछले काफ़ी क्वार्टर्स के रिजल्ट्स देख रहे हैं तो ऊपर जाता है नीचे जाता है, ऊपर जाता है नीचे जाता है, तो इस तरीके से हो रहा है। ओके, पैसा रोटेट हो रहा है, तो हमें कम्प्लीटली एग्जिट भी नहीं करना और हमें BUY ON DIPS करके शेयर खरीदने और अच्छे खासे रिटर्न बनाने हैं। तो यही एक वीडियो था। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करिएगा। बाइंग और सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, जस्ट नॉलेजेबल वीडियो था, जो मेरी स्टडी थी, जो मुझे लगा वो मैंने आपको बताया। ओके, तो कोई भी पोजीशन बनाने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र खुद की स्टडी जरूर कर लीजिए। और बाकी वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कमेंट शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फैलाइए। एक SIMPLE STRATEGY है जो मुझे लगी। और बाकी हमारे channel boss of India share बाजार को सब्सक्राइब करें, शेयर करें फैमिली फ्रेंड्स के साथ, ताकि इस तरीके की वीडियो मैं आपके पास लाता रहूँ। So thank you so much, God bless.